Khempur repair YouTube channel में आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी की डिमांड पर हमने अब से कुछ महीने पहले एक room heater की रॉड का वीडियो बनाया था, जिसमें आपको कई तरह की रॉड के जो थे वो प्राइस भी बताए थे, अनबॉक्सिंग की थी और आपको बताया था कौन सी रॉड आपके लिए बेस्ट है और मार्केट में आपको कितने रुपए की मिलती है। अब दोस्तों आजकल जो सन हीटर चल रहे हैं उनकी काफ़ी डिमांड बढ़ गई है और ज़्यादातर लोग सन हीटर का ही यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों उसकी हीटिंग ज़्यादा होती है और उसमें एक रॉड का यूज़ किया जाता है। अब दोस्तों अगर मान लीजिए आपके पास कोई सन हीटर है और उसकी गारंटी वगैरह निकल गई है, उसके बाद जब वो ख़राब होगा तो जाहिर सी बात है कि आपको वो किसी मैकेनिक को दिखाना पड़ेगा। जब आप लोग हीटर को लेकर जाते हैं मैकेनिक भाइयों के पास तो वो क्या करते हैं कि आपसे 200, 300, 400 रुपए तक चार्ज ले लेते हैं, क्योंकि दोस्तों इस हीटर की रॉड जो है वो थोड़ी महंगी मिलती है और आम रॉडों के मुकाबले जो भी मार्केट में मिल रही हैं उनके मुकाबले ये थोड़ी महंगी मिलती है, इस वजह से मैकेनिक भाई भी थोड़े ज़्यादा पैसे बता देते हैं। अब दोस्तों आज हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे और मैं आज आपको सन हीटर की रॉड के रियल प्राइस बताऊंगा और उसकी अनबॉक्सिंग भी करूंगा, ताकि आप चाहें तो खुद जाकर भी शॉप से खरीद सकते हैं और अगर आप चाहें तो किसी अगर कहीं हीटर को रिपेयर कराएं तो आपको वो महंगी ना पड़े। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको रॉड दिखा देता हूं। मेरे पास देखिए रॉड है, आजकल आम इलेक्ट्रॉनिक शॉप पर मिल जाती हैं। आप चाहें तो इसे ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं, लेकिन मैंने फ़िलहाल ये एक लोकल शॉप से ही ली है। इसको मैं आपको खोलकर सबसे पहले तो दिखाता हूं, उसके बाद हम इसके प्राइस वगैरह की बात करेंगे और मैं आपको इसको टेस्ट करके भी दिखाऊंगा कि ये कैसे हीटिंग वगैरह देती है। एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि इसमें जो रॉड है वो मतलब मतलब इतनी अच्छी पैकिंग में नहीं है जितनी कि मैंने सोची थी। बिल्कुल सिंपल सी पैकिंग में रॉड है और आप देख सकते हैं कि इसमें और फिलहाल कुछ नहीं है, सिर्फ ये रॉड रॉड है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सिर्फ इसकी दो वायर हैं, वो भी स्लिप पाइप के साथ हैं। यहाँ पर एक चीज़ मैं और आपको बता दूं, इसको आप हाइलोजन राउंड हीटर रॉड बोल सकते हैं क्योंकि ये गोल भी है और हाइलोजन में भी है। और इसके साथ यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए 220 वोल्ट पर ये वर्क करती है और यहाँ पर ये 1200 वाट की रॉड है। और जो हमारे पास और रॉडें आती हैं हीटर की, वो लगभग 400 वाट की आती हैं, 500 वाट की आती हैं, 1000 वाट तक आती हैं, लेकिन ये रॉड ऐसी रॉड है जो मैं 1200 वाट की देख रहा हूँ। चलिए हम एक बार इसको चेक करके भी देख लेते हैं। मैंने मेन लीड ले ली है और इसको यहाँ पर सीरीज पर मैंने लगाया है, लेकिन अब मैं इसको सीरीज पर तो चेक नहीं कर सकता क्योंकि 1200 वाट की है तो जाहिर सी बात है कि अगर मैं सीरीज पर लगाऊंगा तो ये नहीं चलेगी। आप देख सकते हैं कि ये नहीं चल रही है, ठीक है। तो अब हमें क्या करना होगा, सीरीज को करना होगा डायरेक्ट। और मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि आप इस तरह से चेक ना करें, ऐसे आप चेक करेंगे तो रॉड भी खराब हो सकती है और आपको शॉक भी लग सकता है। तो आप बहुत ही सावधानी के साथ इसको चेक करें। चलिए हम इसको एक बार चेक करके देखते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इसकी हीट जो है वो इतनी ज़्यादा है कि मतलब मैं आपको बता नहीं सकता कि इसकी हीट कितनी ज़्यादा है। जो मेरा काउंटर है वहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि इसमें से भी धुआं निकलने लगा है, क्योंकि इसकी हीट बहुत ही ज़्यादा है। मतलब ये 1200 वाट है तो बहुत ही ज़्यादा हीट दे रही है और इसीलिए दोस्तों ये रॉड बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। और यहाँ पर मैं आपको दिखा दूं, देखिए अभी कोई निशान नहीं पड़ा है, लेकिन गर्म बहुत ही ज़्यादा हो गया है। दोस्तों अब हम इसके प्राइस की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों ये जो रॉड मिल रही है इस समय मार्केट में, तो ये मिल रही है दोस्तों पिचासी रुपए की। कुछ जगहों पर अस्सी की मिल रही है, पिचासी की भी मिल रही है। और अगर आप इसको ऑनलाइन लेंगे तो ये काफ़ी ज़्यादा महंगी मिल रही है। मैं आपसे यही कहूँगा कि आप अगर अपने आसपास की शॉप से ख़रीदेंगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदा रहेगा। आप वहाँ पर आप इसको टेस्ट करके भी ले सकते हैं, क्योंकि इनकी कोई गारंटी वारंटी नहीं होती है। तो आप अगर इनको टेस्ट करके लेंगे तो ज़्यादा बेहतर है। आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर आप ज़रूर करें। और दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको ऐसे ही अच्छे अच्छे नॉलेजेबल वीडियो समय समय पर मिलते रहते हैं। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।